वेराग की कोई उम्र रही होती, वेराग कब और किस उम्र में आ जाए ये कहा नहीं जा सकता। ये पंक्ती चरितार्थ की है राजा खेडा निवासी कुमारी रिधी जैन, पुत्री राम कुमार जैन ने। परिजनों ने बताया कि कुमारी रिधी जैन का काफी समय से पूजी गुरुमा चर्या, शिरुमनी, गड़नी, आरिका, शेष्ट, सौमिननदिनी, माता जी संग से जुडाव रहा और गुरुमा के पास आना जाना निरंतर लगा रहता है। विगत महा की तेश तारीक को रिधी जैन ने आठ वर्ष की आयू कूल की और शाश्वत तीर्थ सम्मेद, शिकर जी में विराजमान, गुरुमा के चर्णों में माता पिता और परिजनों की उपस्तिती में श्रीफल भेट कर आजीवन भर्मचर व्रत के लिए निवेदिन किय गुरुमा ने रिधी की आयू और भविष की इस्तिती परिस्तिती को ध्यान में रखते हुए अश्ट मूलकुन और आठ वर्ष तक का अभर्मचर का नियम दिया साथिया ने एक छोटे-छोटे नियम दिये और कहा कि गुटनों के बल चलते-चलते पैर खड़े हो जाते हैं छोटे-छोटे नियम एक दिन बहुत बड़े हो जाते हैं रिदी ने गुरुमा से निवेदन किया कि हे चर्या शिरोमणी गुरुमा मुझे आप अपनी शिश्या के रूप में सुईकार करें और मेरा मोक्ष मार्ख प्रशस्त करें। राजा खेडा से मनोज रागव की रिपोर्ट मैं रिदी जैन मेरी उमर आठ साल है मैं नियमित रूप से मंदे जाती हूँ मेरी गुर्मग चर्या स्रूमन करने आठ का सिरी सौ मंदनी माता जी है मैं जब भी उनके पास जाती हूँ, उनके साथ मैंने पहली बार गर्णियार का सिरी स्योग नंदी माता जी को देखा, उनका वास्तर ले और उनकी चलिया देखी, तो उनके प्रवुचन सुनकर मैंने अपना मन पहला है, पैरेंस का नाम भी रोशन करना है, और अपने कौन है? पुरा नाम? गरणी आरिकाश्री, तापास मोटी बार? ठीक है, उनके गुरु का नाम ही रोशन करना, और अपने माता पिता का नाम ही रोशन करना, अच्छे से पढ़ना, अच्छे से खाना, और नियम जो मिले होने अच्छे से पालूँ करना है, ज़्यादा जुआ अब एधाली ले दाना, अब यसी धरवर रिते हैं, अब आदी को तूँ बार चालाती हैं अब आदी को तूँ बताया था? गवासन से पंचान नमस्त्रा, तुछा की छो जो तुछा की छो, गवासन गया सब देगी? गवासन इस सफेंगे हैं, से दिहाँ, इस साइग. अब माता था जमीन मिलागा है? अरे, उसको कहा रहे हैं? तुछ आ नू! आजह आ नू! अनू आ पह से कर तो कियो कर एंग मंदे नू! आजह आए वहा जाता है? आनू आज़े करश्क था? सबस्क्राइब तर आप लगा जाया पर आखे कर और आखे कर गड़ा फगाड़ के तर दो खे आखे मात सर्सर लेडा यह से इर पाशी करूब क्या नहीं गजाखना यी बना कि बना है डिरेक्ट माताय करना अब पढ़ाई को करना है कर्दी कर्दी